जय हिंद छात्रों, मैं Ishar Ahmad Competition Community के इस Question Session Program में आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं और फिर से ये कहता हूं कि अपनी प्रतियोगी परीक्षाओं की निरंतरता बिल्कुल बरकरार रखिए और साथ में उसे एक युद्ध स्तर पर लेके जाइए। छात्रों, मैं हमेशा आप लोगों से कहते रहूँगा कि एक Smart Study बेस पे जो ये प्रोग्राम चल रहा है इसको बहुत सारे लोग जो है फॉलो कर रहे हैं, निरंतर इसके जो है टॉपिक्स वो कवर कर रहे हैं, लेकिन कमेंट बॉक्स में आंसर कम आ रहे हैं। इससे ये पता चलता है कहीं ना कहीं वाला पोर्शन आप लैक कर रहे हैं। आपको पता होगा तो कम से कम आप कॉन्फिडेंस दिखाते हुए कमेंट बॉक्स में उसका आंसर ज़रूर दें। और ये पार्ट वन और पार्ट टू में जो है इतिहास का चैप्टर चालू हुआ है, उसे बिल्कुल निरंतरता सारे जो है इंपॉर्टेंट पॉइंट्स नोट भी करते जाइए और साथ में यहाँ हंड्रेड परसेंट कॉन्सेंट्रेशन के साथ सारी चीज़ों को याद भी करिए। ओके, यहाँ दिखाई दे रहे हैं आपको हमारे भारतीय गुरुदेव के नाम से प्रसिद्ध श्री स्वर्गीय श्री रविन्द्रनाथ टैगोर जी, है ना, इन्हें तो सब जानते होंगे, ठीक है, हमारे राष्ट्रीय गान जनगण मन के रचयिता। ओके, तो ये क्या कहते हैं, यहाँ देखिए कि आप, सॉरी यहाँ लिखा होगा आपके, आपके किनारे खड़े रहकर देखते रहने से समुद्र पार नहीं कर सकते आप कभी। याद रखिएगा, अगर आप प्रतियोगी परीक्षाओं के क्षेत्र में आ गए हैं और आप जो है निरंतर अगर आप प्रैक्टिस नहीं करते हैं या प्रैक्टिस नहीं करते हैं मतलब कि आप उसमें एफर्ट नहीं लगाते हैं किसी भी प्रकार से, सारा चीज़ एडवांस हो रहा है। आप वन डे एग्जाम में देखेंगे जो पारंपरिक क्वेश्चन जो पूछे जाते हैं उनको पूछ रहे हैं, लेकिन पूछने की प्रकृति बदल दी गई है। तो इन सारी सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए स्मार्ट वे पे जो है आप अपना स्टडी करिए, कूल माइंड रखिए, बिल्कुल शांत दिमाग से जो है पढ़ाई करिए, है ना, अच्छा समय दीजिए पढ़ाई को और जो है आधुनिकता से पढ़ाई करिए। पेपर जो है आपका न्यूज़पेपर में बार बार बोलता हूँ, न्यूज़पेपर रीडिंग करिए। न्यूज़पेपर रीडिंग के अकॉर्डिंग जो है जीएस का सिलेबस अपना बनाते हुए अगर उसमें भूगोल का टॉपिक दिखता है, ज्योग्राफी का टॉपिक दिखता है तो उससे रिलेट करिए सारे थॉट्स को। आपको अगर इतिहास का, history का टॉपिक मिलता है, जैसे कहने का तात्पर्य यह है, अभी दो हज़ार इक्कीस में धौलावीरा को विश्व यूनेस्को के विश्व विरासत सूची में शामिल किया गया, तो उससे हमें indus valley civilization ऐसे पढ़ना है, मैं करवाऊंगा आप लोगों को कि जो है सारा indus valley civilization, सिन्धु घाटी सभ्यता आप याद रख सकें। तो यही उद्देश्य है छात्रों की एक स्मार्ट वे पे Smart Study करना है और साथ में जो है निरंतरता बिल्कुल बरकरार रखिए। ओके, तो ज़्यादा समय ना लेते हुए आइए जो भारतीय इतिहास का हमने तीन भागों में विभक्त किया है, एक आपका प्राचीन भारत का इतिहास, मध्यकालीन भारत का इतिहास और आपका आधुनिक भारत का इतिहास। तो प्राचीन भारत का इतिहास वाला पोर्शन चल रहा है जिसका पार्ट वन पाषाण काल हमने किया है पिछले सत्र में। जो बच्चा पहली बार देख रहा होगा वो पार्ट वन को ज़रूर देखे। ये पार्ट टू है जिसमें हम आगे की डिटेलिंग और जो है क्वेश्चंस इसमें देखेंगे। ओके, उसके बाद जो है आपका मध्यकालीन भारत का इतिहास कराया जाएगा, इसके बाद उसके बाद है आपका आधुनिक भारत का इतिहास कराया जाएगा। आशा करता हूँ इतना आप लोगों को समझ में आया होगा। ज़्यादा समय ना लेते हुए प्रारंभ करते हैं।
ये रहा हमारा भारत का इतिहास, हमारा विषय है, है ना। प्राचीन भाग हम कवर कर रहे हैं। आज का टॉपिक है हमारा पाषाण काल, जो कि भाग दो है। याद रखिएगा, जो पहली बार मैं बार बार बोल रहा हूँ, जो पहली बार इस वीडियो को छात्र देख रहा है वो जो है आपका पहला पार्ट वन जरूर जाके देखे, ठीक है। आइए आगे बढ़ते हैं। यहाँ दिखाई दे रहा है छात्रों, प्राचीन इतिहास को कैसे बांटा गया है। प्राचीन इतिहास को भी बांटा गया है, एक प्रकार से इतिहास बांटा गया है भारतीय इतिहास को, और प्राचीन भारत भी जो है वो तीन भागों में विभक्त है। तो इसे इस प्रकार देखेंगे, प्राग ऐतिहासिक काल मतलब जिसके लिखित साक्ष्य प्राप्त नहीं होते, इसमें पाषाण काल कवर करेंगे। पढ़ने के लिए बहुत कुछ है, लेकिन पाषाण काल कवर करेंगे। आद्य ऐतिहासिक काल प्रोटो हिस्टोरिक एज, जिसमें कि indus valley civilization कवर होगा। देन ऐतिहासिक काल ऋग्वैदिक ईरा से लेकर बाकी जनपद काल तक के, महाजनपद काल तक के अपन इसमें देखने वाले हैं। तो इतना आप लोग को समझ में आया होगा। आइए हमारा सेशन प्रारंभ करते हैं। यहाँ देख रहे हैं हम नक्शे में, कल मैंने आप लोगों को बताया कुल कुछ मुख्य जगह, और भारतीय पाषाण काल को हमने तीन भागों में विभक्त किया है, ठीक है। आपका पहला हो गया आपका पूरा पाषाण काल, दूस-, दूसरा हो गया मध्य पाषाण काल, और तीसरा हो गया आपका नव पाषाण काल। पूर्व पाषाण काल, मध्य पाषाण काल और आपका नव पाषाण काल, याद करते जाइएगा साथ में, ठीक है। पूरा पाषाण काल से हमने डिटेलिंग देखी, मतलब मनुष्य उस समय उसका जीवन क्या था, अस्थिर था, आदि मानव जीवन का, आदि मानव की जीवन यापन करता था, खाना बदोश का जीवन यापन करता था, और साथ में सबसे बड़ी उपलब्धि इस समय आग की खोज थी, इस प्रकार से देखा, ठीक है। देन उसके बाद हमने देखा मध्य पाषाण काल, थोड़ा सा मनुष्य सब हुआ, सभ्य हुआ और छोटे-छोटे औजारों का उपयोग करने लगा, इसलिए उसे माइक्रोलिथिक एज भी कहा जाता है। मीसोलिथिक एज तो कहा ही जाता है, लेकिन माइक्रोलिथिक एज, एज कहने का कारण यह है कि छोटे-छोटे औजारों का वो उपयोग करने लगा। और सबसे बड़ी यहाँ की उपलब्धि थी आपका कि क्या करने लग गया, आपका पशुपालन करने लग गया मध्य पाषाण काल में। उसके बाद जो है नवपाषाण काल आया, उसका जीवन थोड़ा स्थिर हुआ। स्थिर होने के साथ जो है उसने क्या चालू कर दिया, कृषि करना प्रारंभ कर दिया। और सबसे बड़ी उपलब्धि इस समय चक्के की खोज कर दी, मतलब ट्रांसपोर्टेशन सीख गया। ओके, तो याद रखिएगा छात्रों, यहाँ मैंने मैपिंग में बताया था कुछ जगह दो दो करके आपको साक्ष्य बताया था, और ये बताया था, ओहो बोर्ड महोदय फिर नाराज हो गए, कोई बात नहीं, दिख रहा है आप लोगों को। अब क्या है, इसमें मैंने बताया था कि जगह हमको ट्रेस करना है, तो मैंने बताया हम भारतीय भूगोल का कक्षा जो नहीं देखा होगा वो ज़रूर जाके भारतीय भूगोल का नक्शा आपका कक्षा देखे, जिससे वो सारा दिमाग मैप में बैठा सके। ओके, यहाँ देखिए ये वाला क्षेत्र दिखाई देगा आपका नर्मदा घाटी वाला क्षेत्र, सबसे ज़्यादा पाषाणकालीन स्थल यहाँ से प्राप्त हुए, ठीक है। उसके बाद मैं बोला कि अपना उत्तर पूर्व वाला क्षेत्र में जाना है, यूपी वाले क्षेत्र में, ठीक है। यूपी वाले क्षेत्र में क्या याद रखना है हमें, यूपी वाले क्षेत्र में कोल्डी हवा और आपका लुहरा देव वाला क्षेत्र, जहाँ से कृषि के साक्ष्य प्राप्त होते हैं। ओके, ये सेंस में बैठालना है। काल के अकॉर्डिंग सारा चीज़ करवाऊंगा, अभी मैप में मैं सारा चीज़ें रखा है मैंने, तो मैप ओरिएंटेड सारी चीज़ें याद भी करेंगे। ओके, देन यहाँ जो है आपका देखेंगे तमिलनाडु और आपका आंध्र प्रदेश वाले क्षेत्र में, तो दक्षिण में है आपका पलावरम, ठीक है, और जो कि तमिलनाडु में है, और नागार्जुन कोंडा जो है जो आंध्र प्रदेश में है, उसे मैंने आप लोग को बताया था। इस प्रकार के ट्रेस करना है, सबसे पहले दिमाग में सेट करना है सारी चीज़ें, ठीक है। तो वीडियो रोक के भी आप इसको अपने मैपिंग करके बना सकते हैं। देन उसके बाद यहाँ बताया मैंने कि आपका मेहरगढ़ मेहरगढ़ वाला क्षेत्र जो कि पाकिस्तान बलूचिस्तान वाला क्षेत्र है, जहाँ से पाषाण काल से लेकर आपका सिंधु घाटी सभ्यता के साक्ष्य प्राप्त होते हैं। ओके, उसके बाद क्या याद रखना है आपका जम्मू एंड कश्मीर नौपाषाणकालीन स्थल याद रखना है, बुर्ज होम वाला क्षेत्र, ठीक है। तो इस प्रकार के चीज़ें मैंने पिछली कक्षा में बताई है, अच्छी तरह से डिटेलिंग किया है, इसमें जो है थोड़ा स्पीड ज़्यादा रहेगा। ओके, जो पहला पार्ट देखना दे, नहीं देखा है वो पहला पार्ट जाके जरूर सबसे पहले देखे, ठीक। यहाँ आगे बढ़ते हैं, आइए। ये रहा आपका पूरा पाषाण काल। पूरा पाषाण काल से मैंने क्या समझाया, पूरा पाषाण काल मतलब कि पाषाण का मतलब होता है पत्थर, और पूरा जो है पाषाण पत्थर एक पत्थर वाला जीवन वाला काल था। इस प्रकार से याद रख सकते हैं इजी वे पे। और इस समय मनुष्य आदि मानव का जीवन यापन करता था और क्या करता था, खाना बदोश का जीवन यापन करता था। सबसे बड़ी उपलब्धि क्या थी, फ्लिंट का खोज हो गया, चकमक पत्थर का आविष्कार हो गया, जिससे कि आग की खोज उसने की, ठीक है। और इस ये कैसे पता चलता है कि ये पूरा पाषाणकालीन स्थल है सर, कैसे पता चलेगा, बोले कि आपका मध्य पाषाणकालीन स्थल है, नव पाषाणकालीन स्थल, कैसे पता लगाया गया? तो याद रखिएगा एक मेथड बताया गया है पिछली कक्षाओं में जिसको यूरेनियम मेथड कहा जाता है। यूरेनियम मेथड द्वारा पत्थर एवं चट्टानों का हमें क्या ज्ञात करते हैं, आयु ज्ञात करते हैं उससे। ओके, इतना समझ में आया, नोट भी कर सकते हैं साथ में। मैं क्विक रिवाइज करा रहा हूं एक प्रकार से, ठीक है। तो रिवाइज करते हुए चलना है। अब देखिए यहाँ से कौन कौन से साक्ष्य हमें भारतीय नक्शे में प्राप्त होता है। लोहंदा नाला देखिए जो कि पूरा पाषाण कालीन कालीन क्षेत्र है आपका, कहाँ है, यूपी में। फिर यहाँ हथनौरा दिख रहा है, हथनौरा और भीमबेटका याद रखना है। क्या याद रखना है, हथनौरा और भीमबेटका। पहले क्या याद रखे, उत्तर प्रदेश में लोहंदा नाला, उसके बाद आपका हथनौरा, फिर भीमबेटका, देन लास्ट में कुल्हाड़ी सभ्यता के नाम से प्रसिद्ध पल्लावरम जो कि तमिलनाडु में स्थित है, ठीक है, वो याद रखना है। तो क्या क्या याद कराना मैंने, पहले उत्तर प्रदेश पहुंचेंगे, उत्तर प्रदेश में क्या याद किए, लोहंदा नाला। मध्य प्रदेश आए, मध्य प्रदेश में क्या याद रखेंगे हम, भीमबेटका और आपका हथनौरा। फिर उसके बाद पल्लावरम याद रखना है तमिलनाडु में, जहां से कुल्हाड़ी सभ्यता की खोज की गई। इतना क्लियर है, चलो आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ दिखाई दे रहा है, ये महोदय को भी दिखाया था मैंने, आपको विजुलाइज कराया था कि इस समय सबसे बड़ी खोज क्या थी, आग की खोज हो गई, मनुष्य खुश हो गया इस समय, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आइए। यहाँ याद रखिएगा मध्य पाषाण काल। मध्य पाषाण काल से क्या याद रखना है, बिल्कुल 100% कंसंट्रेशन से सुनिए ताकि सारी चीजें याद कर सके हम, ठीक है। यही याद करना है, नोट्स बनाते हुए ज़्यादा नहीं बैठना है, बना सकते हैं छोटा मोटा नोट्स, लेकिन याद रखिएगा यही 100% कंसंट्रेशन से अगर आप पढ़ लेंगे तो आपको बाद में याद करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। मध्य पाषाण काल क्या उपलब्धि है, छोटे छोटे औजारों का उपयोग करने लगा, ठीक है। छोटे छोटे औजारों को उपयोग करने के साथ ये याद रखना है कि आपका इस समय जो है आपका पशुपालन स्टार्ट कर दिया। पहला पशु कौन सा पाला मनुष्य ने, याद रखिएगा कुत्ता, ठीक है, डॉगी बताया था मैं आपको। तो यहाँ कौन कौन से आपका साक्ष्य प्राप्त होते हैं, यहाँ देखो लुहरा देव, सराय नहर वाला क्षेत्र, महदहा वाला क्षेत्र कहाँ है, उत्तर प्रदेश में। क्या क्या बताया आपका लुहरा देव, महदहा और आपका सराय नहर। लुहरा देव से क्वेश्चन कराया कि सबसे पहले कृषि के साक्ष्य अगर कहा जाएगा तो सबसे पहले प्रेफरेंस किसको देंगे, लुहरा देव को देंगे, ठीक है। तो अब बोलोगे सर इस समय तो कृषि के पशुपालन प्रारंभ हुआ था, लेकिन कृषि के साक्ष्य कैसे प्राप्त होते हैं? अरे भाई ये उम्र पता चल रही है चट्टान से कि लुहरा देव जो है मध्य पाषाणकालीन से संबंधित है, लेकिन ये नौ पाषाण तक के तो चला होगा, मनुष्य तो वहां रह रहा होगा, कंसेप्ट लग, दिमाग लगाना है, सेंस लगाना है, ओके ठीक है, कोई बात नहीं। तो यहाँ आपका आदमगढ़ दिख रहा है, आदमगढ़ से जो है आपका मध्य प्रदेश से याद रखना है, ठीक। उसके बाद है नागौर और सांभर झील निक्षेप और बागौर वाला क्षेत्र भी याद रखना है, नागौर, बागौर और आपका सांभर झील निक्षेप में से भी आपका क्या प्राप्त किया गया है, मध्य पाषाण कालीन स्थल। इस प्रकार से याद रखना है। आगे बढ़ते हैं, आइए। ये रहा छात्रों छोटे छोटे औजार महोदय फिर से आ गए हैं, जो आपका छोटे छोटे औजार का उपयोग करने लग गए हैं, ठीक है। अब बोले सर ये कैसे जीवित रह गए इतने साल तक के? अरे भाई उनके नाती पोता भी तो हो सकते हैं ना, ठीक है चलो मजाकबाजी नहीं। यहाँ देखो क्या दिख रहा है आपको, छोटे छोटे औजारों का उपयोग करने लगा और आपका इसीलिए इसे क्या कहा जाता है, मीसोलिथिक एज या माइक्रोलिथिक एज भी इसे कहा जाता है, ठीक है। अब देखो इसके साक्ष्य कहाँ कहाँ से प्राप्त होते हैं, जहाँ से मनुष्य की जीवन जो है स्थिर हो गया, ठीक है। सॉरी ये तो आपका था माइक्रोलिथिक एज का था। अब ये जो है हम पढ़ेंगे क्या, आपका नौपाषाण काल। नौपाषाण काल से याद रखना है मनुष्य का जीवन स्थिर हो गया, कबीलाई जीवन यापन करने लग गया मनुष्य, और इसमें सबसे बड़ी उपलब्धि थी चक्के की खोज कर ली इसने। ट्रांसपोर्टेशन कब से प्रारंभ हुआ ये भी अगर प्रश्न पूछ देता है तो याद रखना है आपका कब से प्रारंभ हो गया, नौपाषाण काल से, ठीक है। उसके बाद यार सॉरी उसके बाद क्या याद रखना है आपका क्षेत्र देखना है कौन कौन से, देखो बुर्ज होम वाला क्षेत्र, ठीक है, ये जम्मू एंड कश्मीर याद रखना है इसको, ठीक है, वहाँ मार्क नहीं हुआ है तो। मेहरगढ़ बलूचिस्तान, जहाँ से पाषाण काल से लेकर आपका कहाँ तक के सिंधु घाटी सभ्यता के साक्ष्य प्राप्त होते हैं, ठीक है। नागौर वाला क्षेत्र सांभर झील निक्षेप फिर से आ गया, ये कौन सा है, नौपाषाणकालीन स्थल। मैंने बताया कि लुहरा देव उस समय क्यों लिया गया है नौ मध्य पाषाण काल, जबकि नौपाषाण काल में कृषि प्रारंभ हुआ, ठीक है। तो इस समय क्या प्रारंभ हो गया, कृषि प्रारंभ हो गया, ठीक है। तो आपका सांभर झील निक्षेप, फिर उसके बाद है आपका कोल्डी हवा, ठीक, चौपनी माड़ी, नागार्जुन कोंडा, ये गलत है, नागार्जुन कोंडा जो है जी यहाँ नहीं होगा, आंध्र प्रदेश में होगा नागार्जुन कोंडा, मार्क कर लेना, गलती से मिस टाइपिंग हो गया है। चिरांद वाला क्षेत्र बिहार में है जो कि आपका नौपाषाणकालीन स्थल है। इस प्रकार के इन, इन डिटेल को हम देखें, ओके। इतना क्लियर हुआ। नौपाषाण काल फिर से रिवाइज कराता हूँ। नौपाषाण काल में मनुष्य सभ्य हो गया, कृषि करना प्रारंभ हो गया, प्रारंभ कर दिया, स्थायी जीवन यापन करने लग गया। और याद रखिएगा छात्रों, इस समय की सबसे बड़ी उपलब्धि थी आपका चक्के का खोज कर लिया। पूरा पाषाण काल में आग सबसे पहली खोज, आपका मध्य पाषाण काल में आपका क्या याद रखना है, पशुपालन सबसे बड़ी अचीवमेंट थी उस समय। देन उसके बाद याद रखना है आपका नौपाषाण काल में आपका इस समय क्या करना प्रारंभ कर दिया, कृषि प्रारंभ करने, कृषि जो है प्रारंभ कर दिया और चक्के की खोज कर दी। ट्रांसपोर्टेशन याद रखना है नौपाषाण काल से, ठीक है। आगे बढ़े, यहाँ देखो महोदया और महोदय हैं सब, ठीक है, उनके वंशज आ गए। यहाँ दिखाई दे रहा है चक्के की खोज हो गई, स्थायी जीवन यापन करने लग गया, देखो एक्सरसाइज कर रहे हैं, और ये क्या है, बागानी कृषि भी कर रहे हैं इस प्रकार से, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आइए अगला है, यहाँ देखिए नौ पाषाण काल के पश्चात हमें याद रखना है तांबे की खोज हो गई, ताम्र पाषाण युग कहा जाता है, इसे चालकोलिथिक एज भी कहा जाता है, कहा जाता है। तो इस प्रकार के तथ्य याद रखना है। और आपका कैथा मालवा जो है आपका ये वाला क्षेत्र मध्य प्रदेश में ताम्र पाषाण कालीन युगीन सभ्यता है। और याद रखना है नौदा टोली भी जो है आपका कहाँ है, मध्य प्रदेश में मेंशन कर सकते हो, इसमें नहीं लिखा है। नौदा टोली भी कौन सा है आपका, ताम्र पाषाण कालीन युगीन आपका क्षेत्र है। उसके बाद आपका जारवे याद रखना है महाराष्ट्र से, ठीक है, महाराष्ट्र में जारवे जो है वो ताम्रपाषाण कालीन स्थल है। ओके, तो इतनी सारी चीज़ें जो है हमें मैप ओरिएंटेड याद करना है। जितना भी बताया हूँ मैपिंग करो और सारे चीज़ों को दिमाग में बैठा लो और उनकी विशेषता भी याद रखना है, ठीक है। जैसे बुर्ज होम वाला क्षेत्र बताया यहाँ, यहाँ जो आप देखेंगे नौपाषाण काल क्षेत्र बुर्ज होम, यहाँ से मनुष्य के साथ कुत्ते को, मनुष्य और कुत्ते को एक साथ दफनाने के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं, गर्त आवास के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। आगे क्वेश्चंस में देखेंगे हम, लेकिन इस प्रकार के तथ्य हमें याद रखना है। यही हंड्रेड परसेंट कंसंट्रेशन से जितनी सारी चीज़ें बोल रहा हूँ सारी चीज़ें याद रखना है। ओके, आगे बढ़ते हैं। आइए, ये रहा आपका पाषाणकालीन साक्ष्य। अब यहाँ देखिए सबसे बड़ी उपलब्धियाँ क्या क्या है। सबसे पहला पा, सबसे पहले पाला गया जानवर कौन सा है आपका, कुत्ता। तांबे की खोज सबसे पहले हुई, ठीक है। कौन सी धातु का खोज हुआ सबसे पहले जो है जौ का जो है कृषि के साक्ष्य प्राप्त होते हैं लोहरादेव से। ओके, मनुष्य के पहली कृषि प्रारंभ कहाँ से की, मेहरगढ़, मेहरगढ़ बलूचिस्तान बताया हूँ, पाकिस्तान वाले क्षेत्र में। ओके, बुर्ज होम, बुर्ज होम से क्या प्राप्त होता है, मनुष्य के जमीन के अंदर मतलब गर्त आवास के साक्ष्य प्राप्त होते हैं, इस प्रकार से याद रखना है। कोल्डी हवा दिखाई दे रहा है यहाँ से, कोल्डी हवा से क्या है, चावल के साक्ष्य सबसे पहले प्राप्त होते हैं। खेती, चावल की खेती कहाँ हुई, कोल्डी हवा उत्तर प्रदेश, इस प्रकार से याद रखना है। भीमबेटका शैल चित्रों के लिए प्रसिद्ध है, ठीक है। वी एस वाकंकर द्वारा इनकी खोज की है, पिछले सत्र में प्रश्न भी कराया गया है, तो इसलिए बार बार बोल रहा हूँ पहला सत्र सबसे पहले देखें ताकि क्विक रिवीजन कर पाए यहाँ और आपका प्रश्न सत्र भी अच्छी तरह से करें। यहाँ हमारा स्टार्ट होता है आपका प्रश्न सत्र, और प्रश्न सत्र पहला प्रश्न है हमारा, दक्षिण भारत कुल्हाड़ी संस्कृति सबसे पहले किस स्थान में प्रारंभ हुई, ठीक है। तुरंत आंसर लगाओ। ऑप्शन क्या दिया है, मद्रास, मैसूर, रामेश्वरम, उपयुक्त में से कोई नहीं। उपयुक्त में से कोई नहीं इसका आंसर होगा। मैंने बताया है कुल्हाड़ी सभ्यता जो कि पूरा पाषाणकालीन साक्ष्य प्राप्त हो जहाँ से आपका पल्लवरम से, ठीक है, या पल्लावरम भी बोलते हैं इसको, ठीक है, इस प्रकार से याद रखना है। आगे बढ़ते हैं, आइए, ये रहा हमारा प्रश्न क्रमांक दो, निम्नलिखित में से किस स्थान पर मानव के साथ कुत्ते को दफनाने जा, दफनाए जाने के साक्ष्य प्राप्त होते हैं, तो बुर्ज होम बताया हूं मैं आप लोगों को, ठीक है, तो इस प्रकार से याद रखना है। आगे बढ़ते हैं, कोल्डी हवा, चावल, ठीक है, चावल के कृषि के साक्ष्य प्राप्त होते हैं। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न क्रमांक तीन है, कोपनहेगन संग्रहालय की सामग्री से पाषाण कांस्य और लौह युग का त्रियुगी विभाजन किसने किया? ओके, क्या है, डेनमार्क में स्थित है आपका कोपनहेगन संग्रहालय, और यहाँ जो है थॉमसन द्वारा जो है क्या सिद्ध किया गया था आपका वस्तु एवं आपका बाकी साक्ष्यों से इन तीन भागों में इसे विभक्त किया था, इसकी थ्योरी इन्होंने दी थी। कौन कौन सी आपका पाषाण काल कौन सा है, कांस्य युगीन सभ्यता कौन सा है, लौह युगीन सभ्यता कौन है, इसकी थ्योरी किसने दी, थॉमसन द्वारा दी गई। ठीक है, तो इस प्रकार के तथ्य भी याद रखते हैं। वर्तमान इस प्रश्न इसलिए रखा गया है, वर्तमान स्थिति में अगर कहीं पूछ बैठा पाषाणकालीन स्थल से कोई खोज हुई है या आपका कहीं जो है किसी ने थीसिस दिया है, तो इससे भी जो है प्रश्न पूछे जा सकते हैं। इसका दृष्टिकोण ये था। ओके, आइए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न क्रमांक चार, चार है हमारा, निम्नलिखित में से किस स्थान में मानव कंकाल के साथ कुत्ते का कंकाल भी शवाधान से प्राप्त हुआ है? बताया हूं, बुर्ज होम जम्मू एंड कश्मीर से। ठीक है, तो इस प्रकार से प्रश्न पूछा जाता है, दृष्टिकोण अलग अलग रहता है प्रश्न का। नवदा डोली किस राज्य में अवस्थित है? मध्य प्रदेश में है, बताया हूं, और ताम्र पाषाणकालीन युगीन सभ्यता से संबंधित है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, आइए। उसके बाद है निम्नलिखित में से किन स्थानों से मध्य पाषाण काल में पशुपालन के प्रमाण मिलते हैं? ओके, मध्य पाषाण काल तुरंत याद रखो, वीडियो को पीछे करके भी देखो, ऑप्शन में दिखेगा औंधे, बोरी, बागौर और आपका लखनिया, बागौर वाला क्षेत्र। ठीक है, नागौर और बागौर बताया था ना, तो इस प्रकार से इसका आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से किसको चालकोलिथिक युग भी कहा जाता है? तुरंत आंसर लगाओ, जो पहला वीडियो देखा होगा तुरंत बना दिएगा। चालकोलिथिक एज कहा जाता है, ताम्रपाषाण युग को चालकोलिथिक एक एज कहा जाता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, ये ये क्या हो जाएगा, नौ पाषाण काल आपका नियोलिथिक एज। ठीक है, उस प्रकार पूरा पाषाण काल क्या हो जाएगा आपका, प्रोटोहिस्टोरिक एज। इस प्रकार से याद रखना है। प्रश्न क्रमांक आठ है, खाद्यान्नों की कृषि सर्वप्रथम प्रारंभ हुई थी। याद रखिएगा, खाद्यान्नों की कृषि सर्वप्रथम प्रारंभ हुई थी आपका नौ पाषाण काल में, यहाँ दिखाई दे रहा होगा। मध्य पाषाण पशुपालन चालू हो गया। ठीक है, पूरा पाषाण में तो आपका फ्लिंट का खोज किया था, चकमक पत्थर। ठीक है, इस प्रकार से याद रखना है, नौ पाषाण काल से क्या हुआ आपका खाद्यान्नों की कृषि प्रारंभ कर दी। महिला खड़ी थी ना जी, खाद्यान्न वाला जो फल तोड़ के खा रही थी। ठीक, इस प्रकार से विजुलाइज करना है। ठीक है, उसके बाद प्रश्न क्रमांक नौ है, एक ही कब्र से तीन मानव कंकाल निकले। ओके, ठीक है, याद रखिएगा आपका दमदमा से जो है आपका एक कब्र से तीन ही कंकाल, तीन कंकाल प्राप्त हुए हैं। आगे बढ़ते हैं, आइए। नवपाषाण युग में भारतीय उपमहाद्वीप के उत्तर पश्चिम, उत्तर पश्चिम मतलब कि ये वाला क्षेत्र, ठीक है, उत्तर पश्चिम क्षेत्र में निम्नलिखित में से किस स्थान पर कृषि के अभ्युदय के प्रारंभ प्रमाण प्राप्त हुए हैं? ओके, ठीक है, देखो कोई से दिख रहा है, मुंडगिंग, मेहरगढ़, तो मेहरगढ़ थी, है, मेहरगढ़ तो ही होगा इसका आंसर। ठीक है, तो कृषि के साक्ष्य हमें कहाँ प्राप्त होते हैं? मेहरगढ़ से। मैंने प्रेफरेंस बताया था, अगर लुहरा देव होता तो पहले प्रेफरेंस लेते, मेहरगढ़ सेकंड रेफरेंस, उसके बाद कोल्डी हवा थर्ड रेफरेंस। ओके, आगे बढ़ते हैं, आइए।
अगला है हमारा प्रश्न क्रमांक ग्यारह, ताम्र ताम्राश्म काल में महाराष्ट्र के लोग मृतकों को घर के फर्श के नीचे किस तरह रखकर दफनाते थे? बहुत ही पेचीदा प्रश्न है और जो है एकदम इजी कंसेप्ट है इसका। याद रखिएगा, महाराष्ट्र वाले क्षेत्र से जो है आपका नौ नौपाषाण काल कालीन साक्ष्य प्राप्त हुए हैं, जिससे ये पता चलता है आपका कि उत्तर से दक्षिण की ओर जो है ये आपका उन लोगों का क्या रखते थे, सर जो है उत्तर की ओर रखते थे और दक्षिण की तरफ पैर रखते थे। इस प्रकार के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं, ठीक है। आइए अगला बढ़ते हैं प्रश्न क्रमांक बारह, प्राचीन भारत में प्रमुख पत्थर और तांबे के उपयोग पर आधारित एक संस्कृति को जिस रूप में जाना जाता है, ठीक है, पत्थर एवं तांबे के रूप में, बिल्कुल यहाँ दिखाई दे रहा है ताम्र पाषाण युगीन कल्प को क्या कहा जाता है आपका, पत्थर एवं तांबे दोनों का उपयोग करना प्रारंभ कर दिया था मनुष्य, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आइए अगला है हमारा राष्ट्रीय मानव संग्रहालय कहाँ पर स्थित है? याद रखिएगा भोपाल में, मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में स्थित है राष्ट्रीय मानव संग्रहालय, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आइए अगला है नीचे दिए गए कथन, नीचे दिए गए कथन, इधर थोड़ा दूर से पढ़ना होगा इसे मुझे, ठीक है, बहुत सारा इसमें लिखाया है। नीचे दिए दो कथन दिए हैं, एक को अभिकथन ए तथा दूसरे को कारण आर कहा गया है, ओके। ए विंध्य क्षेत्र के पाषाण युगीन लोगों ने नूतन भूतल काल के पाषाण युगीन लोगों ने नूतन भूतल काल के अंत में गंगा घाटी में प्रवर्जन किया, बिल्कुल सही है। याद रखिएगा आपका मनुष्य जब विंध्य वाले क्षेत्र में रहता था तो जी आर शर्मा द्वारा जो है ये बताया गया कि आपका उनके द्वारा ये साक्ष्य जो है प्राप्त किया विंध्य क्षेत्र में, इन मतलब वी आर शर्मा द्वारा जो है खोज करता थे, भूगोलवेत्ता थे, उनके द्वारा पता लगाया गया कि मनुष्य जो है विंध्य क्षेत्र में रहता था, लेकिन जलवायु परिवर्तन की वजह से वो कहाँ चले गया आपका आपका गंगा घाटी क्षेत्र में। वहाँ का जो है जलवायु बहुत बेहतर रहा है स्टार्टिंग से ही, आपका नदियों का प्रवाह क्षेत्र मतलब नदी प्रवाह क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं तो कृषि और बाकी सब सारी सुविधाओं से जो है वो आपका परिपूर्ण रहा है। तो इस प्रकार पहला कथन क्या होगा, सही, सही, ओके। उसके बाद है कारण आर, जलवायु परिवर्तन के कारण इस काल में शुष्कता का चरण था, ये भी बिल्कुल सही है। जलवायु परिवर्तन मैंने बताया तो क्या था आपका, शुष्कता का क्षेत्र था, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, ए जो अभिकथन सही है और कारण भी सही है तो दोनों सही होगा, ठीक है। तो ए आर दोनों सही है, कौन कौन सा, ये वाला सही है और ये वाला सही बोल रहा है। आर ए की सही व्याख्या करता है, बिल्कुल सही है, तो ये ऑप्शन ए हो जाएगा आपका इसका आंसर। तो इस प्रकार से भी डिटेलिंग पूछे जा सकते हैं, इन विषयों पे भी जोर देके डिटेलिंग आप अच्छी तरह से पढ़िए और इसे भी जानिए। आगे बढ़ते हैं, आइए अगला है हमारा पंद्रह, प्रश्न क्रमांक पंद्रह, नौदा टोली का उत्खनन किसने किया? तो याद रखिएगा नौदा टोली का जो उत्खनन है एच डी सांकलिया ने किया था। जैसे वी एस वाकंकर जो है भीमबेटका की खोज किए थे, वैसे ही आपका एच डी सांकलिया ने जो है किसने की खोज की, नवदा टोली की, जो कि ताम्रपाषाणकालीन युगीन जो है आपका सभ्यता रहा है वहाँ पर। तो इस प्रकार हमारे पंद्रह प्रश्नों का संकलन यहाँ कंप्लीट होता है। हम जो है छोटे-छोटे पार्ट में इसे लेके आ रहे हैं, तो इसीलिए इसे क्विक रिवीजन फॉर्मेट में अच्छी तरह से स्पीड में देखिए।
और छात्रों, हमेशा मैं आप लोग के लिए लास्ट में एक प्रश्न लाता हूं जो कि इस प्रकार से है। पहले तो पिछली कक्षा में पूछा गया प्रश्न ये रहा कि नव पाषाण युगीन युग में भारतीय उपमहाद्वीप के उत्तर पश्चिम क्षेत्र में निम्नलिखित में से किस स्थान पर कृषि के अभ्युदय के प्रारंभ प्रमाण प्राप्त हुए। ठीक है, तो मेहरगढ़ इसका आंसर है। ये हो सकता है दोबारा दोहरा गया हो तो, लेकिन याद रखना है इसे। ठीक है, यहाँ रहा ये आज का प्रश्न, पांच गर्त आवास के साक्ष्य। गर्त आवास मैं इससे बार बार सेंस बता रहा हूँ, मैं इसका आंसर नहीं बताऊंगा, लेकिन गर्त आवास के बारे में मैंने आपको बताया है, तो इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। इसी के साथ इजाज़त चाहूँगा छात्रों, जय हिंद, जय भारत।